उस खराब इस सिथी के आने का उस मनूस दिन के आने का बेट मत करो आपको पहले ही पता चल जाता है कि मेरी अकले मेने सिथी नहीं है दो मेहने पहले पता जाता है कि मैं अभी यह माई नहीं पे कर पाऊंगा अब आप इंतजार करते रहते हो कि तीन यह माई बाउंस हो जाए तीन इमाई का मतला 90 दिन 90 दिन के बाद हो जाएगा एंपी जब आपको पता है दो मेने बाद मैं इमाई नहीं दे पाऊंगा तो अभी बैंक में जब आप इमाई भर रहे हो तब बैंक में जाकर कर लेटर दो किसाब मेरी इस्तिति आज वैसी नहीं है जब मैंने लोन लिया था जब जैसी इस्तितिी थी अगले दो मेने बाद माई एफ्माई नहीं भर पाऊंगा अब मुझे कोई विकल्ब दिया जाए बैंक क्या-का विकल्ब आप फोन ने उठा रहें आप उनके लेटर के जवाब नहीं देरें आप बैंक को पहले बता दो कि मेरी सिधी खराब हो सकती है अब मैं नहीं पेकर पाऊंगा मुझे समय दे या तो बैंक समय देदेगा समय नहीं देगा तो बैंक दूसरा क्या कर सकता है लोन रीस्ट्रक्च तेरी एमाई को उस रेंज में 15,000, 12,000 जितनी आप कर सकते हो उतनी रेंज में ले लेगा इसको री स्ट्रक्षरिंग बोलते हैं री सेटलमेंट कर सकता है री फाइनेस कर सकता है पुराना लोन किलियर करके नया लोन दे सकता है आपको अपकी एमाई अब नहीं वाली जो बने सकता है और जैन्वन जो इससे दिए वह बताना और बैंक से कुछ भी कम्यूनिकेशन करो बार बार बोल रहा हूं बैंक से रिटन कम्यूनिकेशन करो बैंक क्या करता है आपको जब भी कोई कम्यूनिकेशन करता है नोटिस बेशता है क्यो बेशता है बैंक पागनेक है बैं को बताया था मेरा वैपार बंद हो गया है मैंने बैंक को बताया था मेरी एमाई नहीं दे पाऊंगा मैंने बैंक को बताया था मेरा लोन रिस्ट्रक्चर कर दो मैंने बैंक को बताया था मेरे गर में को बिमार हो गया है मैंने बैंक को बताया था कि मेरी सिधी खराब हो रही ह बैंक को कोई सपना नहीं आएगा कि आपके सिद्धी आज खराब है बताना पड़ेगा अगर बताओंगे तो बैंक आपकी बास सुनेगा अभी गारी में भी हमारे थे तो एक वेक्टी को बताया गया उसे जाके बैंक में बात किए यह मैं जा रही है उसकी उसने का जी मैं अ पांच महीं नहीं हो जाए फिर जाकर कि अपले कि लगाओ कि मेरी सिद्धी अभी भी ठीक नहीं हुए अगर ठीक हो जाए उपराला करे कोई काम चल जा कुछ हो जाए तो बना शुरू कर दो लगातार तीन इस्ट्रॉल्मेंट बाउंस मत होने देना क्योंकि अगर लगाता अठारा बीस परसन से ज़्यादा दिखने लगेगा तो इसके शेर की वैलू कम हो जाए तो इसलिए जल्दी से बैंक भी नभी डिकलेर नहीं करता लेकिन लगातार तीन इस्ट्रॉल्मेंट नहीं दिन तक अगर आपके अकाउंट में कोई ट्राइशन नहीं होती है तो यह लोन अकाउंट नंबर अलग होता है और इसके करती है नेमिट अपने मंध डालो अगर पूरे ालना घालनी गडिलो आपकि चीटमेंट में आ जाएगा किसने 5000 पर डाले अब अगर कल को कोड जाएगा बैंक कि आप डिफॉल्टर हो तो आप दिखा सकते हैं अगर मैं डिफॉल्टर होता है तो इसका डिल आ जाओ रिटन में एप्लिकेशन और नहीं रिटन में दो तो बैंक के पास ये अभी अधिकार होता कि वह सी इस होल रखे और आगी ये कौंटिनू कर दें तो क्या होगा आपका आगे काऊंटीनू होगया अब तीन में जब थोड़ा सा पैसा है थोड़ा-थोड़ा करके छे मेने साल वर में वो तीन किलर कर दो फिर बिए तो फिर इसमें नहीं होगा अगले साल में फिर आपको 90 दिन का समय मिल जाएगा तो बैंक से बात करो कम्यूनिकेट करो अभी आपने ट्रेनिंग अटेंट कर लियोगी मुझे नहीं मालूम करी के नहीं करी अटेंट करो उसमें करजे से बाहर निकलने के 20 से जाधा तरीके बताएगे ह कोई ना कोई तरीका आपके काम जरूर आ जाएगा आप अपने से पर भी लड़ाई लड़ो मैं भी लड़ रहा हूं साथ मिलकर के लड़ाई लड़ेंगे तब ही सफलता मिल पाएगी अगर आप